नमेशकार दोस्तों आप सभी का स्वागत रिंक एजुकेशन में और आज किस वीडियो में डिसकस करेंगे आर्मी एक्जाम के लिए जीके के कुछ इंपोर्डेंट कोस्टन आज किस वीडियो में 50-60 कोस्टन कवर करेंगे जो कि पिछले आर्मी एक्जाम में पूछे गए है आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंतक जुरूर देखे और अगर आपने भी तक हमारे यूटूब जैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और साथ में बेल आइकोन जुरूर प्रैस करें तांकि आपको हमारी अगली वीडियो को नोटिफिकेशन समय समय पर म बनाती है हर वरष की पंदरा जणबरी को सेनादिप्स मनाे जाता है नेश्ट को सने नैशनल दिएफैंस अकैडमी कहा है खडकवासला में है नैशनल डिएफैंस अकैडमी सबसे अधिक उचाई परस्तित यूथ सथल कौन सा है जो की गलैस्यर में है यह जो मोग समीर के glaciers हैं उनमें है यह नेश्ट कोस्टन है बारतिय स्टेट मेंग का मुख्याले कहां स्थीत है तो बारतिय स्टेट मेंग का मुख्याले मुख्याले मुभाई में स्थीत है Next question है, Olympic चिन्य में कितने विर्फ जांगोले होते हैं, ऐलोम्पिक चिन्य में 5 गोले होते हैं Next question है, बारत का सबसे बड़ा गुरुद्वारा कौन सा है, स्वordum thriller है, बारत का सबसे बड़ा गुरुदवारा और यह अम्री सर पन्जाब में है किस देश की बारत के साथ सबसे लंबी सथलिय सीमा लगती है तो वो बंगलादेश की लगती है चारों तिरफ से गिरा हुआ है बंगलादेश बारत से चंदरमा की सिता पर उतरने वाला पहला व्यक्ति कौन था नील आमश्टोंग थे पहले व्यक्ति जो चंद्रमा की सता पर उत्रे मायोपिया किस अंका दोस है नेतर का दोस है मायोपिया बारत का सरवादिक शाक्सर राज्य है केरल केरल बारत का सरवादिक शाक्सर राज्य है और सबसे कम है वो है बिहार नेश्ट कोसन है प्रसी सूर्याय मंदर काँ पर है यह जो सूर्याय मंदर है प्रसीद वो है कुर्णानक में नेश्ट कोसन है स्वर्ण मंदर बारत के किस चैर में स्थित है जैसे आपको पहले बताया था अम्रिसर जोकी पंजाब में है बहांपरस्तित है सुवर्ण मंदर Next question है बारत का फ्लाइंग सिख की से कहते हैं बारत का फ्लाइंग सिख है वो मिलखा सिंग को कहते हैं जोकी एक अथलीट थे और 400 मेटर 200 मेटर में दोड़ लगाते थे बारत में सबसे अधिक फ्रश्चा कहाँ पर होती है तो मनीसराम है बारत में यहां पर सबसे अधिक फ्रश्चा होती है नाइट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट नेश्ट कॉस्टन है अंतीम मुगल सास्क कौन था बहादर शाह जफर ते ये अंतीम मुगल सास्क थे और जो पर्थम मुगल सास्क थे और मुगल सास्क की जो स्तापना की थी वो थे बावर और दूसरे थे आपके हमायू और अकबर अकबर तीसरे थे तो ऐसे जो अंतीम थे बहुते बाददर शाह जफर जेने हम बाददर शाह दीते भी कह देते हैं Next question है कलपना चावला मूद रूप से कहां की रहने वाली थी हर्याना की रहने वाली थी कलपना चावला और एक अंतरिक्स मीन्स की भग्यानिक थी Next question है सबसे उंचा जरना कौन सा है गुरसुपा का जरना है, यह सबसे उंचा जरना है जलपोत नर्मान में विशम में परथम स्थान की सराश्टर का है तो जलपोत जो की नर्मान में सबसे पहले नमबर पर है जपान देखिए जो इतने भी समुंदरी जहाज होते हैं समुंदरी बेड़े होते हैं समुंदरी किस्तिय होते हैं तो उनके नर्वान में जो प्रतमस्तान है वो जपान का है Next question है बारत की सबसे बड़ी प्रकरतिक जील कुन सी है पुल्दर जील है और ये बारत की सबसे बड़ी मिठ्घे पानी की और ताजे पानी की जील भी है कुतब मिनार कहा स्तीत है दिल्ली में स्तीत है और इसका निर्वान कुतब जिन आभग कने करवाए था और इसको पुरा इल्टुतमस्ने करवा था Next question है बारत की सबसे उन्ची चोटी कौन सी है बारत की सबसे उन्ची चोटी केटू है जिसको गौड भी नाश्टिन भी कहा जाता है नाश्ट कोसन है अतियास का पिता किसे कहा जाता है इतिहास का पिता हीरो डॉर्स को कहा जाता है नाश्ट कोसन है राष्ट्रिय डैरी अनुसंदान संस्तान कहा स्थित है करनाल में राष्ट्रिय डैरी अनुसंदान संस्तान करनाल में स्थित है और ये करनाल हर्याना का एक शहर है नाइस्ट कोस्टन है उसेन बोल्ट किस रूप से परसीद है एक अथलीट के रूप से पसीद है और 100 मीटर, 200 मीटर और 400 मीटर की जो ये रेस लगाते है Next question है बीचप की सबसे बड़ी, सबसे लंबी कौन सी चड़क है? दिए बीचप की सबसे लंबी चड़क है वो Trans-Canadian राज मार गए Trans-Canadian Highway है ये बीचप की सबसे लंबी चड़क है Next question है बारत में मसालों का प्रदेश की से कहा जाता है? केरल को कहा जाता है मसालों का प्रदेश क्योंकि यहाँ पर सबसे ज़्यादा अधिक मात्रों में मसाले हुआ जाते है Next question है बारतीय राष्ट्रिय कांगरस की स्तापना कब हुई थी? 1885 में हुई थी बारतीय राष्ट्रिय कांगरस की स्तापना Next question है बाखडा नांगलबांद की सराज्या में है? पंजाब में है बाखडा नांगलबांद जिसे हम नंगलदैम भी कह देते हैं next question है, नालंदा बिशब देल्या किस राज़े में स्तीत है, नालंदा बिशब देल्या बिहार में स्तीत है, काफी बड़ी बिशब देल्या है ये, next question है पहला computer किसे ने बनाया था जो पहला computer था वो 425 से ने बनाया था और 425 इसको computer का पिता भी कहा जाता था next question है एक हजार चोवी किलोवाइट ब्राबर होता है 1 MB के दिखिए एक हजार चोवी जो किलोवाइट है मीजस की किलोवाइट को short form है बो है kb 1 kb means की 142 kb 1 mb के ब्राबर होता है और 142 mb 1 gb के ब्राबर होता है और 142 gb 1 tv के ब्राबर होता है तो यह है इसका सारा procedure next question है Google ने किस web browser को बिकसित किया है Chrome browser को बिकसित किया है Google ने Google का बनाय हुआ है यह Chrome browser और जो internet explorer है वो जाहू का बनाए हुआ है नेक्ट कॉस्टन है बीशिब का सबसे बड़ा स्वर्न उत्पादक देश कौन सा है रूस है यह बीशिब का सबसे बड़ा स्वर्न उत्पादक जो की देश है नेक्ट कॉस्टन है कौन सा देश बीशिब में जुरेनियम का सबसे बड़ा उत्पादक है दिखे जुरेनियम का सबसे बड़ा उत्पादक है कनाडा कनाडा में सबसे अधिक उत्पादन के राता है जुरेनियम का काफी महंगी दातु है जुरेनियम नेक्ट कॉस्टन है बी नेस्ट को स्थन है, बिशेव का सबसे बड़ा मारस्थल कौन सा है? सहरा मारस्थल है, यह बिशेव का सबसे बड़ा मारस्थल है, और बारत का सबसे बड़ा मारस्थल है, वो है धार. नीश्ट को सेने, यूरोक क्या है? द chia एका है, यूरोपिय संग की मुद्रा है, यूरो जितने भी यूरोपिय संग है, उनमें ये जो कुरंसी है वो जूरो है नीश्ट को सेने, अबेस बाल है, ये स्युनकत राश्टर अमेरिका का सबसे लोग प्रिया खेल है क्रिकट का प्रथम विशिव कब कब आजोजित किया हुआ था 1975 में आजोजित हुआ था प्रथम विशिव कब क्रिकट का नेपाल की मुद्रा क्या है रुपेया रुपेया नेपाल की मुद्रा है next question है मोर्या समराज्य के संस्तापक कोन है चंदर गुप्त मोर्या है इन्होंने मोर्या राज्य की नगी थी और विन्दु सर थे जो इनके आपके चान के है सोरी बिचनूंगुप्त चान के है और कुटिले थे वो उनके परदानमंत्री थे और जो मोरेश मराज्या के सैगने सास्क थे बहुते बिंदु सार उससे बाद असोग आ जाते हैं उससे बाद ब्रैदर्थ आ जाते हैं तो ऐसे थे मोरेश मराज्या के संस्तापक हैं चंदरगुप्त मोरेश बारत में पशुओं का सबसे बड़ा मिला कहां लगता है सोनपुर में लगता है बारत में पशुओं का सबसे बड़ा मिला नेश्ट कोस्टन है गुवत बंस के संस्तापक कौन है श्री गुवत बंस के संस्तापक उससे वाद कुमार गुवत चंदर गुवत ऐसे आ जाती है next question है, बारत का सबसे रधिक बन वाला राज आ है, मद्य परदेश है अगर आप उरनाचल परदेश कहते हो, तो उरनाचल परदेश प्रतिसत के साथ से है, कूल राज अगर हम टोटल बनों की साथ से लगाएं, तो वो है मद्या प्रदेश का शेत्र फल है वो काफी जादा है और उर्नाचल प्रदेश का है वो बहुत कम है अगर हम बात करें प्रति सत के हिसाब से कुल राज्य के शेत्र के प्रति सत के हिसाब से तो वो है उर्नाचल प्रदेश और अधिक बनो वाड़ा राज्य देखें तो वो है मद्यापरिज नेक्स कॉस्टन है हडपा का परमुख शैर काली बंगा किस राज्य में है तो राज़्तान में है काली बंगा यहाँ पर जूते हुए खेद मिले थे हडपा सबदा के जूते हुए खेद मिले थे काली बंगा में तो ये है आपका रास्तान में नेच्ट कोस्टन है हडपा सबदा का परमुख नगर लोथल की सराज्य में है गुजरात में गुजरात में है लोथल और यहां पर एक बहुत बड़ी बंदरगा थी